Hello everyone, welcome and welcome back to my YouTube channel Muskan ka kitchen. आज हम अरवी और मटन इन दोनों भी चीज़ों को यूज़ करके इनका सालन बनाने जा रहे हैं। अरवी इंडियन सब कॉन्टिनेंट की सबसे पुरानी सब्जियों में से एक है और इसका इस्तेमाल कई सारी इंडियन रेसिपीज़ में किया जाता है। arvi gosht ka salan या फिर mutton arvi curry बनाना बहुत आसान है। मटन और अरवी को कुछ खास मसालों और टमाटरों में पकाया जाता है, जिससे कि इस डिश को बेहतरीन टेस्ट मिल जाता है। तो चलिए फिर पहले हम इस रेसिपी में काम आने वाले कुछ इंग्रेडिएंट्स को जान लेते हैं। हाँ तो यहाँ पे हमें चार मीडियम साइज़ की प्याज को जितना हो सके उतने पतले स्लाइसेस में कट कर लेना है। हमें पाँच tablespoon normal cooking oil लेना है। फिर इसके बाद हमें लेना है एक टेबलस्पून ज़ीरा, पाँच लौंग, एक बड़ी इलायची और चार छोटी इलायची। इन चारों भी खड़े मसालों को मिक्सी जार में डाल के फाइन पाउडर बना लेना है, बिल्कुल ऐसे ही जैसा आप इस ग्रीन वाली कटोरी में देख रहे हैं। तो ये हमारा गरम मसाला बनके तैयार हो गया है। अगर आपके पास पहले से गरम मसाला तैयार किया हुआ रखा है तो वो आपको एक टेबलस्पून डालना है। इसके अलावा हमें दो तेज़ पत्ते भी लेने हैं। अब हमें कुछ पाउडर Spices भी लेना है, जो कि है तीन टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और हाफ टी स्पून कश्मीरी मिर्च का पाउडर। फिर यहाँ पे हमें लेना है एक टेबलस्पून नमक या फिर नमक स्वाद अनुसार, एक टेबलस्पून भुना कुटा ज़ीरा, इसे हमें एंड में यूज़ करना है, एक टेबलस्पून लहसुन का पेस्ट और एक टेबलस्पून अदरक का पेस्ट। फिर एक मीडियम साइज के टमाटर को हमें ऐसे क्यूब्स में कट कर लेना है। फिर बारी आ जाती है हमारे मेन इंग्रेडिएंट की। तो ये है आधा किलो से थोड़ा ज़्यादा, तकरीबन 600 ग्राम के आसपास मटन। इसी के साथ हमारा सेकंड मेन इंग्रेडिएंट यहाँ पे आ जाता है, जो कि है अरवी। ये पाव किलो अरवी है, इसे हमने छील के अच्छे से धो के साइड में रखे हैं। तो चलिए फिर अब हम अपना सालन बनाना स्टार्ट करते हैं। हम ये सालन प्रेशर कुकर में बना रहे हैं, तो फ्लेम ऑन करके इस कुकर में हम तेल डाल देंगे। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे और जब तेल खूब गर्म हो जाएगा तो हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। प्याज के साथ ही हमें तेज़ पत्ता भी ऐड कर लेना है। गैस फ्लेम को हमने हाई पे रखे हैं और अब हमें प्याज लाल कर लेनी है। अब क्योंकि हम आज का ये सालन प्रेशर कुकर में बना रहे हैं तो ये बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाएगा। तो डिलीशियस और आसान होने के साथ साथ ही इंस्टेंट और दावत फ्रेंडली भी है, because come time में इतनी अच्छी डिश आपको रेडी मिल जाएगी। प्लस इसे टेस्ट करने के बाद मेहमानों से आपको जो तारीफ मिलेगी वो अलग है। इसे हर थोड़ी थोड़ी देर में हमें चलाते जाना है ताकि प्याज जले ना और प्रेशर कुकर के बेस पे चिपके भी ना। तो ये देखिए, हमें प्याज लाल करते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं और प्याज ट्रांसलूसेंट हो चुकी है। अभी हमें थोड़ी देर इसे और तल लेना है।
तो अब ये देखिए, और तीन मिनट हो चुके हैं हमें प्याज लाल करते हुए और इसका कलर हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है। बस हमें इसे दो मिनट और तल लेना है, फिर इसमें हम गोश्त डाल देंगे। प्याज लाल करने में हमें टोटल 10 मिनट लगे हैं। गोश्त को अच्छे से धो के और इसका जो भी एक्सेस वाटर है उसे निकाल देंगे और फिर इसे प्रेशर कुकर में डालेंगे। मटन को प्याज में डालने के बाद इसे कुछ सेकंड्स के लिए, तकरीबन 20 से 30 सेकंड्स के लिए इसे भून लेंगे और फिर इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। अच्छा, अगर आप ऐसी ही दूसरी मटन की रेसिपी ढूंढ रहे हैं तो हमने अपने चैनल पे Mutton Afghani ki recipe भी शेयर किए हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी। और इस वीडियो के एंड में भी आपको मटन अफगानी और रायता की रेसिपी दिखाई देगी, तो उस पर क्लिक करके उन दोनों भी रेसिपीज़ को ज़रूर देखें। अदरक और लहसुन का पेस्ट डालने के बाद एक टेबलस्पून गरम मसाला डाल के इन तीनों भी चीज़ों को गोश्त के साथ मिक्स कर लेंगे और फिर इसी में नमक भी ऐड कर देंगे। नमक इस पॉइंट पे ऐड करने से गोश्त के अंदर तक नमक पहुंच जाता है और अगर आप बाद में नमक ऐड करेंगे तो फिर गोश्त फीका रहता है अंदर से। तो अब हमें इसे पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे भून लेना है। तो ये देखिए, हमें गोश्त भूनते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। तो अब हम इसमें हमारे पाउडर Spices डाल देंगे, जो कि है हल्दी, धनिया, रेड चिली पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। ये सब मसाले डालने के बाद इसे गोश्त के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये सारे Spices डालने के बाद बहुत अच्छी खुशबू आने लगती है और तो और इसका कलर भी काफ़ी बेहतरीन हो जाता है। इसे हमें दो मिनट के लिए भून लेना है। गोश्त को भूनना काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है ताकि इसमें से जो रॉ स्मेल आती है वो ख़त्म हो जाए। इस सालन में मेन काम प्याज लाल करना और गोश्त भूनने का होता है। इन दोनों भी स्टेप्स को कंप्लीट करने के लिए हमें टोटल 20 मिनट लगते हैं, 10 मिनट प्याज लाल करने में और 10 मिनट गोश्त भूनने में। बाकी आगे का प्रोसेस तो बहुत आसान है। इसमें हमें दो टेबलस्पून पानी डाल के इसे थोड़ा सा मिक्स करके कुकर का ढक्कन लगा के इसे पहले हम पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पकाएंगे और फिर पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाएंगे। तो टोटल दस मिनट पकाना है कुकर का ढक्कन लगा के। तो जब तक गोश्त पक रहा है उस बीच हम अरवी तैयार कर लेते हैं। अरवी को छील के उसे हम अच्छे से धो के बीच में से ऐसे कट कर लेंगे। एंड में थोड़ा सा पोर्शन छोड़ देंगे, इसे कम्प्लीटली कट नहीं करेंगे।
तो चलिए फिर हम अपने सालन को देख लेते हैं। 10 मिनट हो चुके हैं हमें इसे पकाते हुए और हमने फ्लेम को ऑफ कर दिए थे। जब आप फ्लेम ऑफ करते हैं तो तुरंत कुकर का ढक्कन ना खोलें, इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें और फिर 10 मिनट बाद इसका ढक्कन हटाएं। अगर आप तुरंत इसका प्रेशर डाउन करके इसे खोल देंगे तो फिर इसमें आपको जो तेल ऊपर दिख रहा है वो नहीं मिलेगा, तेल सारा उड़ जाएगा। अब हमें फ्लेम को ऑन कर लेना है और इसे ऐसे ही 5 मिनट के लिए भून लेना है। फ्लेम को हाई पे रखना है और इसे भूनते जाना है। तो ये देखिए हमें 5 मिनट हो चुके हैं इसे भूनते हुए और जैसा कि आप देख सकते हैं तेल ऊपर की तरफ आ चुका है, यानी कि तेल सालन से अलग हो चुका है। तो इसका मतलब है कि गोश्त अच्छे से पक चुका है। तो अब हम इसमें अरवी ऐड कर देंगे। अरवी ऐड करने के बाद हमें इसमें सालन भी लगाना है। तो यहाँ पे हमने टोटल 250 एम एल पानी डाले हैं। आपको जितनी ग्रेवी रखनी है उस हिसाब से पानी ऐड करें। अगर आप भी इतना ही पानी यूज़ कर रहे हैं जितना हमने यूज़ किए हैं तो फिर सालन की कंसिस्टेंसी सूप जैसी रहेगी और ऐसी कंसिस्टेंसी वाला सालन Naan या फिर चावल के साथ खाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट होता है। थोड़ा सा हम सालन को मिक्स कर लेंगे, फिर इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर ऐड करने के बाद हमें कुकर का ढक्कन लगा के इसे बस एक सीटी आने तक पका लेना है। तो ये देखिए अब हमने एक सीटी आने के बाद फ्लेम ऑफ कर दिए हैं। इस पॉइंट पे भी फ्लेम ऑफ करने के बाद आपको तुरंत नहीं सर्व करना है, 10 से 15 मिनट रुकना है और फिर इसे डिश आउट कर लेना है। लेकिन डिश आउट करने से पहले आपको एक काम और करना है। अभी हमने इसमें भुना कूटा ज़ीरा ऐड नहीं किए हैं, तो ज़ीरा ऐड करने के बाद इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे, फिर इसे डिश आउट करेंगे। तो देखिए फिर अब मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। गोश्त तो अच्छे से पक ही चुका था, लेकिन अब अरवी भी सॉफ्ट हो चुकी है। इस डिश को गर्मा-गर्म सर्व करें और इसके साथ Naan या फिर ज़ीरा राइस और सैलेड बेस्ट कॉम्बिनेशन बन जाता है वीकेंड लंच या फिर Dinner के लिए। आप इस डिश को रायते के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपको आज की ये नॉन वेज स्पेशल डिश कैसी लगी। तो फिर मिलेंगे हम अपनी अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। और आपको आज की ये रेसिपी तो ज़रूर पसंद आई होगी, तो फिर वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय।